तो हेलो एंड welcome again दोस्तों। एक्शन मास मसाला बाय गॉड ये मज़ा तो देता है, बट ये ऐसी चीज़ें खा जाता है जो सोसाइटी को बहुत ज़रूरत है। लाइक रियल लाइफ इंसिडेंट पर अगर कोई भी चीज़ या फिर कंटेंट ऐसा ज़बरदस्त तरीके से आता है, ये उसको तो बीट डाउन करता ही करता है। साथ में कोई सोशल मैसेज के साथ एक ज़बरदस्त तरीके से डेरिवेट करी गई है उस मूवी को, सोसाइटी की कीन प्रॉब्लम को डायरेक्टली फोकस करके उस पर एक ज़बरदस्त तरीके से ड्रामेटिकली वे में वो चीज़ दिखाने की, तो उसको भी खा जाता है। और ये दो चीज़ें हम लगातार पिछले दो महीने से देखते आ रहे हैं। लाइक Akshay Kumar की अगर मैं क्या बताऊं यार, इस बंदे की किस्मत ख़राब चल रही है या फिर ये टाइमिंग ही गलत चूज कर रहे हैं, क्योंकि जब O M G two I super fantastic content है, बट गदर टू जैसे रद्दी कंटेंट के सामने ये मूवी पिट गई। क्यों? क्योंकि उसमें एक्शन मास मसाला था, धड़ल्ले से जो फाइट दिखाई गई है। इवन मैं नहीं कह रहा कि मैं सनी देओल का हेटर हूँ या कुछ भी हूँ, मैं फ़ैन हूँ, लेकिन वहाँ से मुझे कहानी में इतना ज़बरदस्त कोई मज़ा नहीं आया। लेकिन ओ एम जी टू उसके सामने अगर कंपैरिजन में लें तो यस, ओ एम जी टू का कंटेंट बहुत दमदार था। इसी के साथ अभी जवान की इतनी ज़बरदस्त हाइप चल रही है, उसके साथ फुकरे थ्री भी चल रही है। तो यहाँ जो mission Raniganj movie है, अगर बताऊँ तो इसकी ओपनिंग ज़बरदस्त बिल्कुल भी नहीं रही है और एक ऐसी रियल लाइफ इंसिडेंट पर यह मूवी आधारित है जहाँ से हमें बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। इवन मोटिवेशनल थिंग्स यहाँ से देखने को मिलेंगी। जो जनरेशन है, न्यू जनरेशन है, जिनके अंदर ये जज्बा हौसला होता है कि हमें कुछ करना है, बाय गॉड यहाँ mission Raniganj movie से उन्हें कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा बूस्ट मिलेगा, पोटेंशियल मिलेगा, एक अच्छा इंस्पिरेशन एंड मोटिवेशन मिलेगा। तो सबसे पहले मैं कहूँगा ना, ये मूवी की story presentation is super amazing. पैंसठ लोग फंसे हुए हैं माइन के अंदर, कोल माइन के अंदर भर चुका है पानी, और वो भी एक अनएक्सपेक्टेड ट्रेजेडी हुई जिसे जिसके लिए कोई तैयार भी नहीं था। काफ़ी लोग उसमें मारे जा चुके थे, लेकिन पैंसठ लोगों को यहाँ से एक रेस्क्यू मिशन तैयार करा गया है। वही चीज़ हमें बड़ी प्यारी तरीके से ड्रामेटिक वे में दिखाने की कोशिश करिए, तो यहाँ से बहुत इमोशनली आप अच्छा खासा कनेक्शन उससे जुड़ेगा ही जुड़ेगा। अप्स एंड डाउन्स आएंगे तो यही चीज़ आपको देखने में मज़ा भी आएगा। ये थी समरी, अभी डिटेल टू डिटेल बात करेंगे पूरी कि अभी क्या होने वाला है। हाँ, जो मैं बता रहा हूँ, साढ़े तीन सौ फीट नीचे वर्कर्स थे, ये फंसे हुए थे और वहाँ पर एक रेस्क्यू मिशन तैयार करा गया था उनको बचाने के लिए, और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से इस चीज़ को दिखाया गया है। मैं कह रहा हूँ story presentation, story representation, screenplay all are amazing, casting are amazing. तो ये थी इसकी छोटी सी समरी। अभी आगे इसमें डिटेल टू डिटेल और भी चीज़ें बताऊंगा, तो वीडियो के अंत तक जरूर जरूर रहना, और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना। तो मूवी रियल बेस्ड इंसिडेंट पर आधारित है और यही चीज़ बिल्कुल फालतू फिल्टर मसाला लगाकर नहीं दिखाया गया है, बिल्कुल जो एज it is scene थे उन्हें ऐसे ही दिखाया गया है और ज़बरदस्त तरीके से दिखाया गया है। वही मैं कह रहा हूँ ना, इस स्टोरी रिप्रेजेंटेशन is best है। उसके बाद जो स्क्रीन प्ले और ज़बरदस्त है।
है। उसके बाद जो और ज़बरदस्त है, उसके बाद कास्टिंग है जो बची कसर जो रह जाती है कास्ट ने पूरी कर दी।
उसके बाद जो कास्टिंग है, जो बची कुची कसर जो रह जाती है वो कास्ट ने पूरी कर दी। और भाई साहब Akshay Kumar का है तो क्या ही कहना, ये छा गया बंदा, खा गया मतलब।
Akshay Kumar क्या ही
देखो ऐसे रेस्क्यू टाइप मिशन या फिर रियल लाइफ इंसिडेंट पर मेहनत बहुत लगती है, किसमें, खासकर रिसर्च में।
मेहनत बहुत खासकर रिसर्च
तो यस, रिसर्च में बिल्कुल कमी नहीं है। इवन माइनिंग का जो इजाद हुआ है, कैसे हुआ है, मतलब इन्वेंशन कैसे हुआ, वो चीज़, वो नींव कहाँ से रखी गई है, उस चीज़ को भी बड़े अच्छे तरीके से भाव देकर दिखाया गया है कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये सब स्टार्ट किया था, वही चीज़ अब हमने फॉरवर्ड करी है वगैरह वगैरह।
माइनिंग का ईजाद हुआ है, कैसे वो कहाँ से रखी गई है बड़े दिखाया गया है। इंडिया कंपनी ने स्टार्ट फॉरवर्ड वगैरह फॉरवर्ड करी
क्योंकि जब हमने फॉरवर्ड करी तो उसमें बहुत से एवोल्यूशनरी चेंजेस आते गए आते गए, तो वही चीज़ बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाया गया है।
अच्छे
साथ में रेस्क्यू मिशन की जो टेक्नोलॉजी होती है, जो एडवांसमेंट होती है, ये बट बहुत प्यारे तरीके से दिखाया गया है।
एडवांसमेंट होती है, बट दिखाया गया मैं कह रहा हूँ आसान तरीके से वर्ड्स
मैं कह रहा हूँ मतलब इतनी आसान तरीके से, क्योंकि ये एक टेक्निकल वर्ड्स होते हैं, टेक्निकल चीज़ें होती हैं जो आम आदमी के समझ में बिल्कुल नहीं आएंगी, लेकिन इन्हें इतनी ड्रामेटिक वे में इतनी प्यारी तरीके से दिखाया गया है, वो भी सरलता के साथ।
बिल्कुल ड्रामेटिक से दिखाया गया सरलता तो यहाँ पर आप ही कनेक्ट हो जाओगे, ऐसा नहीं है
तो यहाँ पर आप ईजिली कनेक्ट हो जाओगे। कोई भी ऐसा नहीं है कि आप कोई बड़े हाई फाई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से भरे हो तभी समझ में आएगा, नो, आप आम आदमी हो तब भी आप इससे कनेक्ट कर जाओगे।
हो तब भी आप जाओगे और बहुत प्यारी
और यही चीज़ बहुत प्यारी भी लगी। Akshay Kumar की एक्टिंग में मज़ा आ गया। मतलब जसवंत सिंह गिल का जो कैरेक्टर है, एक रियल लाइफ हीरो कैसा होता है, उसके ऊपर वो ह्यूमन वाला टेंशन।
जो कैरेक्टर रियल लाइफ हीरो कैसा होता है, वाला टेंशन
ऑब्वियसली अकी पाजी यहाँ कोई मार्वल या फिर डीसी के कोई सुपर हीरो नहीं है, या फिर आयरन मैन नहीं है, या फिर आप डीसी के सुपरमैन ले लो, उनके पास कोई कोई भी सुपर पावर नहीं है।
कोई मार्वल या नहीं है या फिर आप सुपरमैन ले लो, उनके पास super power नहीं है।
He is an ordinary simple man. तो एक आम आदमी की एक्स्ट्रा माइंडेड स्ट्रेटजी के साथ स्किल्ड एंड हाई टेक्निक से सारे गुणा भाग करके सिचुएशन को पहले समझना, उस सिचुएशन को बहुत ही बारीकी तरीके से समझना।
सिंपल मैन, आम आदमी एक्स्ट्रा माइंडेड स्ट्रेटेजी के साथ हाई टेक्निक पूरा भाग पहले समझना, तरीके से समझना।
एक बार के लिए ऐसा लगेगा कि वो काम नहीं कर रहे, आप लोग काम रहे हैं, क्योंकि इस तरीके से आप यहाँ पर जुड़ जाओगे, ऐसा लगेगा कि आप यहाँ पर एक ना कोई ना कोई सॉल्यूशंस निकालने की कोशिश कर रहे हैं।
के लिए ऐसा लगेगा काम नहीं कर रहे, आप लोग काम नहीं इस तरीके से आप यहाँ सॉल्यूशन निकालने कर रहे हैं, तो यही
तो यही चीज़ ज़बरदस्त लग, यहाँ पर डायरेक्टर को दाद देनी पड़ेगी कि पब्लिक को वो अपने कंटेंट से कैसे जोड़ ले रहे हैं।
ले रहे हैं।
तो यही चीज़ सारी सिचुएशन को देख के समझ के एक बार के लिए वो सिचुएशन उन्हें बीट डाउन करेगी, वो एक बार के लिए वो सिचुएशन वो हावी हो जाएगी उस पर, लेकिन फिर पेशेंसली दिमाग लगाकर या दिमाग चलाकर उस सिचुएशन को टैकल करके फिर उस पर डोमिनेट करके रेस्क्यू मिशन को ना कि सिर्फ डिजाइन किया बल्कि उसे लीड भी किया और इंटेलिजेंटली उसे अप्लाई करके सफलता हासिल भी करी है।
सारी सिचुएशन को देख एक बार के लिए वो सिचुएशन डाउन करेगी, एक बार के लिए हावी हो जाएगी उस पर, लेकिन दिमाग लगाकर दिमाग चलाकर सिचुएशन टैकल करके डोमिनेट करके डिजाइन किया, उसे लीड किया और इंटेलिजेंट अप्लाई करके सफलता हासिल करी है।
तो ये चीज़, ये सारा सिनेरियो देखकर मज़ा आ जाएगा आपको।
तो ये चीज़ सारा सिनेरियो मजा आ जाएगा।
वही चीज़ मैं एक बार के लिए फिर कह रहा हूँ कि आप लोग खुद ऐसे जुड़ जाओगे उससे कि आपको लगेगा you are the part of that mission, और आप वहाँ पर खुद एक ऐसा सॉल्यूशन निकालने की कोशिश कर रहे हो कि आप ऐसे हेल्पिंग वे में कुछ ना कुछ प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हो।
फिर कह रहा हूँ कि आप ऐसे जुड़ जाओगे you are the part of that और आप वहाँ पर सॉल्यूशन निकालने की हेल्पिंग में प्रोवाइड करने की
इस तरीके से आप जुड़ जाओगे उस कहानी से। और यही चीज़ बहुत ज़बरदस्त भी लगती है, क्योंकि हर कहानी ऐसी नहीं होती कि आप उससे जुड़ जाओ।
और यही बहुत ज़बरदस्त भी लगती है। नहीं होती लेकिन वही बात है मांस मसाला के चक्कर नहीं मिल रहा है, बल्कि यहाँ से सीखने को मिलेगा
लेकिन वही बात है कि एक्शन मास मसाला के चक्कर में इस मूवी को उतना फुटेज नहीं मिल रहा है, बल्कि यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, गारंटीड। तो क्लाइमेक्स सुपर अमेजिंग स्पॉइलर मैं यहाँ बिल्कुल नहीं देने वाला हूँ, बस एक थोड़ी सी चीज़ मैंने ऐसे डिटेल में बता दी, बट ऐसा भी नहीं है कि मैंने यहाँ पर ऐसा कुछ बताया कि मूवी में आपको सब कुछ पता ही चल जाएगा।
देने वाला हूँ, बस थोड़ी सी डिटेल में बता है कि मूवी में
इवन ऑर्डिनरी थिंग्स हैं ये, जो भी एक रेस्क्यू मिशन में लगाई जाती है।
जो भी एक रेस्क्यू लगाई जाती है।
तो आप जब क्लाइमैक्स का पार्ट हो आएगा तो बाय गॉड गूज बम्स उठा देगा और आपको पूरी मूवी में जगह जगह पर गूज बम्स मिलेंगे ही मिलेंगे।
आप जब का पार्ट बाइक बम देगा और आप पूरी जगह जगह ही इमोशनली कभी अप हो जाओगे, डाउन हो जाओगे, बहुत
इमोशनली कभी आप बहुत अप हो जाओगे, इमोशनली कभी आप बहुत डाउन हो जाओगे, क्योंकि एक्टिंग बहुत ज़बरदस्त तरीके से करी गई है। कुछ एक लोगों का मैं देख रहा था आंखों में पानी भी आ गए थे और बनता भी है, लास्ट के सीन में बनता भी है, मैं खुद पिघल गया था बाय गॉड, क्योंकि वो जो माहौल वहाँ क्रिएट हो चुका है ज़बरदस्त तरीके से।
में पानी भी और बन में बनता मैं खुद भी था बाई क्रिएट हो चुका है ज़बरदस्त।
मैं वही कह रहा हूँ कि यार इस मूवी को जाओ, देखो और सीखो यहाँ से कुछ।
कह रहा हूँ कि मूवी को जाओ और सीखो।
अगर आप यंगस्टर्स हो तो आपको तो देखना ही चाहिए, अगर इंस्पिरेशनली आपको मोटिवेटेड होना है तब तो।
अगर आप यंगस्टर्स हो चाहिए इंस्पिरेशनली रिलेटेड होना है।
डायलॉग्स आर सुपर अमेजिंग, मैं कहूँगा लास्ट पार्ट्स का डायलॉग आर सुपर अमेजिंग, खासकर अक्षय पाजी के द्वारा डिलीवर करा गया कोई भी डायलॉग काफ़ी इंस्पिरेशनल एंड मोटिवेशनल रहेंगे।
dialogue are super amazing. गया कोई भी डायलॉग
और भाई साहब इमोशनली अगर आप इससे जुड़ गए तो आपके आंख में कब पानी आ जाएगा, कब आपकी आंख गीली हो जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
इमोशनली अगर जुड़ गए तो आपके आंख में
तो मूवी is super amazing, मैं वही कह रहा हूँ, मैं तो फिर रिकमेंड करूंगा आप इस मूवी को देखो, समझो और मज़ा आ जाएगा।
movie
बाकी आप लोगों ने अगर मूवी देख ली है तो आपको कैसी लगी है, अगर जिसने नहीं देखी है तो मैं कह रहा हूँ जाके देखो यार, मज़ेदार मूवी है।
मजेदार।
बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।
मिलते हैं वीडियो में।